Dusri Dunya में खुशामदीद। दोस्तों, आज हम मुख्तलिफ अजराम फल्की के बारे में दस दिलचस्प हकायक जानेंगे। नंबर एक, सूरज हमारी Milky Way galaxy का सबसे रोशन सितारा है और हमारे निज़ाम शमशी का 99 फीसद से ज्यादा मास सूरज में है। नंबर दो, रात के वक्त आसमान पर नजर आने वाला चांद हमारे निज़ाम शमशी का पांचवा सबसे बड़ा सितारा है। नंबर तीन, हमारे निज़ाम शमशी का चौथा सैयारा मार्स अपनी सुर्ख माइल शक्ल की वजह से रेड प्लेनेट कहलाता है। इस सैयारे पर हमारे निजाम शमशी के सबसे बड़े आतिश फिशा पहाड़ मौजूद हैं। इनमें से एक ओलंपस मून्स है जो माउंट एवरेस्ट से ढाई गुना बड़ा है। नंबर चार, खला में खलाबाज बेजान हो जाते हैं क्योंकि वो जमीन के गिर्द मुसलसल गिरने की हालत में होते हैं। नंबर पाँच, हमारे निजाम शमशी के सबसे बड़े सैयारे जुपिटर में एक अजीम सुर्ख धब्बा है। ये एक बड़े तूफान का निशान है जो कम अज कम 400 सालों से चल रहा है। नंबर छह, जमीन और सूरज के दरमियान फासले को फल्कियाती इकाई कहा जाता है और ये तकरीबन 9 करोड़ और 30 लाख मील के बराबर है। नंबर सात, एंड्रोमेडा नामी कहकशां हमारी जमीन से तकरीबन 25 लाख नूरी साल के फासले पर वाक़ है और ये हमारे Milky Way galaxy से करीब तरीन कहकशां है। नंबर आठ, कायनात की उम्र तकरीबन तेरह अरब और अस्सी करोड़ साल है और ये मुसलसल फैलती जा रही है। नंबर नौ, black hole खला में एक ऐसा खित्ता है जहां कशिश शक्ल इतनी मजबूत होती है कि रोशनी भी इसमें से नहीं गुजर सकती। माहिरीन फल्कियात का अंदाजा है कि सिर्फ हमारे Milky Way galaxy में ही दस करोड़ black hole मौजूद हैं। और नंबर दस, हमारी जमीन से अब तक मुशाहिदा की जाने वाली सबसे दूर दराज चीज जी एन जेड इलेवन नामी कहकशां है जो हमसे तकरीबन तेरह अरब और चालीस करोड़ नूरी साल के फासले पर वाक़ है।